दॉस्तों मैं डॉक्टर कुस्पेंद कुमार स्वाज़ करता हूँ आप सबी का अपने यूटूब चेनल पर दोस्तों आप ये शिजन जो चैंज हो रहा है सरदियों से यह हम ग्रमियों की तरफ जा रहा हैं गर्मी के मोसम की तरफ यह जो बदला हु रहा है सर्दियों से ग्रमिया आ रही है तो इस समय जो जुकाम खासी हाथ परों में टूटन ऐसा लग रहा जैसे एक वाइरल हो रहा इसमें जुकाम भी है अलका खासी भी है बोड़ी भी गरम हो रही है डियों में भी पैन बना हुआ है तो ऐसी कंडिशन में कौम सी होंपैटिक मेडिशन जो आपको फ्लू टैप की जो सिंटम्स आ रहे हैं यालका जुकाम हलका बोड़ी गरम रहना फीवर जैसा और खासी आकों में आसु और निजल डिस्चार्ज बोड़ी अकड रही है इस लग रहा है से ठंड से अकड रही है बिल्कुल ठंड बहुत तेज हैं लेकिन अब फिलाल में कम हो चुकी है तो उसको हमेशा यही कि सिर्फ ठंड से यह चीज़ें हो रही है ऐसा भी मानना बार बार गलत होगा मोसं चेंज हो रहा है सिलू जैसे संटम्स आ रही है तो अड्यों में पेन और अकड़न आ रही है तो ऐसे ही कंडिशन में हमारा ध्यान जाता है यूपेटोरियम की तरब जी हैं दूस्तो का थर्ड भीक लगवग स्टार्ट हो वेया है तो ऐसी कंडिशन में आप दिन का ताप माने वह बढ़ रहा है और रात का ठीक ठाक अपने ठंडे मोसं में बना हुआ है तो ऐसी कंडिशन में जो हों पैठिक मेडिसिन इस समय सबसे ज्यादा वेनिफीट दे रही है वह है द चाय बनाते हैं तो उसे काफी रात मिलती है तो यह सबने है पांच से दसबाने आप एक कप पानी डालके पれて पीए बच्चा तो फोट्वयों में डो थीन चपर ऐसा nam कि अपने जुकान खासी और अडियों में दर्दर हलका हलका सा बोड़ी टेंपरेटर दिखता है वे फ्लू जैसे सम्टम्स माने जाता है यह सबसे इस रजट्स दे रही है दोस्तों यही वह मेडिसिन थी जो समय बदलते मुसम में आपको इसी से बचा के रखेगी बिल्कुर सेफ मेडिसिन है आप कुछ दिन यूज कीजिए और इस तरह की समस्या से छुटकारा पाई है दोस्तों जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा नमस्कार दोस्तों